आज की इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा कैसे Photoshop में wrinkles Background को क्लियर करते, स्मूथ करते। ओके, तो मेरा नाम सौतम और आप देख रहे हैं soutamfc। तो चलिए शुरू करते हैं। तो ये देखिए मेरे पास ये इमेज है, तो इसका जो backdrop है, ये backdrop को स्मूथ करेंगे और क्लीन करेंगे। ओके, तो कैसे करना है देखिए। तो ये backdrop को क्लीन करने के लिए सबसे पहले हम लोगों को जो काम करना है, ये जो सब्जेक्ट है और आई मीन मॉडल है और backdrop है, ये दोनों को सेपरेट करना है। तो सिलेक्ट में जाएंगे, क्विक सिलेक्शन टूल, ओके, और उसके बाद सिलेक्ट सब्जेक्ट। ओके, देखिए सब्जेक्ट सिलेक्ट हो गया, आ, इधर एक्स्ट्रा सिलेक्ट हुआ है, इसको रिमूव करेंगे। तो इसको शिफ्ट प्रेस करेंगे, इसको ऐड करेंगे, तो ऐसे करके ऐड कर देंगे। ओके, और बाकी देखिए हेयर सिलेक्शन ठीक से नहीं हुआ है, तो इसको रिफाइन करना है। तो सिंपली सिलेक्ट एंड मास्क पे जाएंगे और इधर से ऑब्जेक्ट अवेयर को चूज़ करेंगे और इधर से थोड़ा थोड़ा सा पेंट कर देंगे। ओके, ठीक है। अभी इधर आउटपुट सेटिंग्स जो है, आउटपुट टू इधर हम लोग सिलेक्ट करेंगे new layer with layer mask. Okay, तो देखिए सब्जेक्ट आइसोलेट हो चुका है। इसका नाम दे देता हूँ मॉडल, और एक background भी सेपरेट करना है, background भी लेना है, तो इसका और एक कॉपी बना लेता हूँ। अभी इसको सिलेक्ट करेंगे, फिर से इसको टर्न अप कर देता हूँ। ओके, इसको सिलेक्ट करेंगे, आउटर सिलेक्शन हो गया। अभी शिफ्ट प्रेस करके बैक पेज प्रेस करेंगे। ओके, अभी इधर कंटेंट अवेयर को चूज़ करेंगे। ओके, और बाकी सेटिंग्स जैसा ही वैसे ही रख देंगे, कोई छेड़छाड़ नहीं करेंगे, जस्ट ओके कर देंगे।
देखिए Background भी रेडी है और सब्जेक्ट भी अलग हो चुका है, दोनों ही अलग हो चुका है। अभी सिंपली Background को स्मार्ट ऑब्जेक्ट में कन्वर्ट करेंगे। ओके, क्यों करेंगे? क्योंकि हम लोग इसमें ब्लर ऐड करेंगे। ब्लर का वैल्यू अगर कम ज़्यादा करना है बाद में तो हम लोग कर सकते हैं, इसलिए इसको स्मार्ट ऑब्जेक्ट में कन्वर्ट किया है। ओके, अभी फिल्टर में जाएंगे, ब्लर, गॉसियन ब्लर। अभी ब्लर अमाउंट को धीरे धीरे इंक्रीज करेंगे, जिस पोजीशन में ये ठीक ठाक लगेगा तो उधर स्टॉप कर देंगे। Okay, 150 is okay. Okay, अभी ओके कर देंगे। अभी दोनों को ग्रुप में ले लेता हूँ, कंट्रोल जी प्रेस करके। अभी बिफोर आफ्टर देखिए, इमेज पहले ऐसे था और अभी ऐसा है। थोड़ा सा देखिए इधर अभी भी प्रॉब्लम है, थोड़ा सा हेयर में थोड़ा थोड़ा सा प्रॉब्लम है, इधर देखिए, तो इसको भी फिक्स कर सकते हैं हम लोग। सिंपली ये जो ग्रुप है, ग्रुप के ऊपर एक मास्क क्रिएट करेंगे और ब्रश चूज़ करेंगे। फोरग्राउंड कलर वाइट है लेकिन ब्लैक लेना है, सिंपली एक्सप्रेस करेंगे। ओके, ब्लैक आ जाएगा। अभी थोड़ा थोड़ा सा जिधर जिधर प्रॉब्लम है हेयर में उधर फिक्स कर देंगे, मास्क कर देंगे। ओके, तो इधर प्रॉब्लम है, थोड़ा सा मास्क कर देंगे। ओके, इधर थोड़ा सा प्रॉब्लम है और देखिए किधर प्रॉब्लम है, इधर भी थोड़ा सा प्रॉब्लम है। अभी देखिए एकदम ठीक ठाक है। ये देखिए बिफोर, ये बिफोर आफ्टर, बिफोर आफ्टर। तो यही था आज का छोटा सा tutorial. आई होप कि ये tutorial आपको अच्छा लगा। अगर अच्छा लगा होगा तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि मैं जब इस तरह का एडिटिंग रिलेटेड और फोटोग्राफिक रिलेटेड वीडियो लाऊंगा सबसे पहले आपके पास नोटिफिकेशन चला जाएगा और सबसे पहले आप उसे देख सकते हैं और आपका कोई भी अपडेट नहीं मिस होगा। तो ठीक है, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टाटा।